तो आज मुझे बहुत जादा क्रेविंग हो रहे थी पीजा खाने का और रात को कुछ बनाने का भी मन नहीं था तो मैंने ओडर किया है डॉमिनो से चार मस्त वाले पीजा उसके साथ धेर सारे ओरीगैनो और चिली फ्लेक्स मिले थे तो चलिए मैं आपको बताओ कि मैंने कौ खुद नहीं पता कि इन सारे बॉक्सेज में से किसमें क्या है तो जब फर्स्ट वाला बॉक्स ओपेन करती हूं तो देखके मेरा दिल गार्डेन गार्डेन हो जाता है इसमें था चिकेन सॉसेज पीजा और इसे मैंने पहले भी ट्राई कर रखा है इसको देखके तो मेरी और ज्यादा बढ़ गई थी सेकेंड वाले बॉक्स में था हमारा पनीर एंड कैपसिकम बिथ हॉट विदेशी सॉस यह भी मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही थी और थार्ड वन वास मार्गरीटा जो कि मैं अकसर मतलब बहुत टाइम खा चुकी हूं पहले भी और लास् वैसे अब इसका सारा कुछ करने के बाद ही इसको खा सकते हैं तो देखने में तो यह 10 on 10 था आपका क्या ख्याल है इस बारे में सारे पीजा का जो भी नाम है ना मैंने उपर कैप्शन में दे दिया है ताकि आप भी इसे और करके इजिली खा सको तो चली आप यह जो हमारे पास धेर सारा चीली फ्लेक्स और औरी गैने हो है उसको इस पे उरेल देते है उसके बीना तो मुझे कुछ टेस्ट ही नहीं आता और बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे भी होंगे जिनको इसके उपर ना केचप डालके खाने में मज़ा आता होगा मैंने भी इस पे खूब सारा उरेल दिया है अब मैं इसे टेस्ट करने वाली हूँ तो मेरी क्रेविंग ऐसी होती है कि मैं पहले नौनवेज से ही स्टार्ट कर देती हूँ चीकेन सॉसेज पीजा और यह फ्रेंड्स बहुत जादा डिलीसियस था और इसको खाने के बाद मैं खाती हूँ कैपसिकम और पैपरीका भी होट विदेशी सॉस इसका नाम इस टाइप का है बट यह बहुत टेस्टी लगा पैपरीका के वाज़े से नहीं के स्पाइस लेवल अच्छा आ रहा था देन आई वांटे टू ट्राइ कैपसिकम और पनीर बट आये स्टॉप्ट बिकॉज मार्गरीटा को अगर सबसे लास्ट में खाती ना तो मजा नहीं आता है वैसे यह टेस्टी तो बहुत होता है चीजी फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा होता है बट यह मुझे ओके लग क्योंकि मैंने इससे पहले कुछ जादा ही फ्लेवर फुल दो पीजा खाये थी और लास्टली मेरी खुछी देखी रहे होंगे चेहरे पर मैं ट्राइ करने वाली थी लास्ट में पनीर कैपसिकम होट विदेसी सॉस दोनों का नाम होट विदेसी सॉस था और सच पूछी ना